नमस्ते, मैं हूं अंकित देव, Drishticone Productions से और अगले 30 लेक्चर्स के लिए आपका इंस्ट्रक्टर। ये कोर्स शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण बातें बता दूं। मार्केट में बहुत से म्यूजिक प्रोडक्शन सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं, example Ableton Live, Logic, FL Studio, Cubase, Nuendo, और सभी के सभी एग्जैक्टली सेम क्षमता के हैं। मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो काम एक सॉफ्टवेयर में हो सकता है वो दूसरे में ना हो सके, क्योंकि हर एक सॉफ्टवेयर या टेक्निकली बात करें तो हर एक digital audio workstation same algorithm और कंसेप्ट्स पर काम करता है। ये मैं दावे के साथ इसलिए बोल सकता हूँ क्योंकि कभी ना कभी अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में मैं काफ़ी सॉफ्टवेयर के साथ काम कर चुका हूँ। सो इस कंफ्यूजन में आप बिल्कुल भी ना रहें। ये पूरा कोर्स हमने 30 लेक्चर्स में डिवाइड किया है जो सारे म्यूजिक प्रोडक्शन कंसेप्ट्स को कवर करता जाएगा, जैसे recording, arranging, sound design, mixing और मास्टरिंग। इस पूरे कोर्स के स्ट्रक्चर को नोट डाउन या डाउनलोड करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। मैं सारे कंसेप्ट्स बहुत ही आसान और लेमन तरीके से समझाऊंगा। आपको रोज कम से कम एक घंटा इसकी प्रैक्टिस करनी होगी और प्रैक्टिस के साथ-साथ थोड़ी आर्टिस्टिक अप्रोच रखनी बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोगों के दिमाग में ये बात भी होगी कि क्या म्यूजिक प्रोडक्शन सीखने के लिए हमें कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्ले करना आना चाहिए या नहीं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। म्यूजिक प्रोडक्शन और म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्ले करना दो अलग फील्ड हैं जो एक दूसरे से कनेक्टेड होती हैं, जो धीरे-धीरे मैं आपको सिखाता जाऊंगा। मैं आपको एक बात और बता दूं, म्यूजिक प्रोडक्शन सीखने के लिए आपको कोई भी महंगे इक्विपमेंट्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है। मेरे बहुत से स्टूडेंट्स ये गलती करते हैं कि पहला लेक्चर लगाने से पहले ही वो ऑडियो इंटरफेस, मॉनिटरिंग स्पीकर्स, इस तरह के अलग-अलग इक्विपमेंट्स खरीद लेते हैं। आपको सिर्फ एक अच्छे कंप्यूटर डेस्कटॉप या लैपटॉप और एक अच्छे पेयर ऑफ हेडफोन्स की ज़रूरत है। इनफैक्ट आप अपने कमेंट्स में अ, अपना बजट बता सकते हैं ताकि मैं उसके अनुसार आपको बता सकूँ कि कौन से ऑडियो गियर आपके लिए सही रहेंगे। सो और टाइम ना लेते हुए let's start with the course. So आपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, उसके आइकन पे गए, उसे क्लिक किया और आपके सामने है ये स्क्रीन। मैं किसी भी ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने से पहले सबसे पहले जाऊंगा फाइल, फाइल पे क्लिक किया, न्यू फ्रॉम टेम्पलेट, मिनिमल, इसके आगे जो हम देख सकते हैं बेसिक विद लिमिटर। इंस्टॉलेशन के बाद हमें जो डिफॉल्ट सेटिंग मिलती है वो होती है बेसिक विद लिमिटर, यानी कि मास्टर के ऊपर लिमिटर लगा हुआ है। लिमिटर एग्जैक्टली क्या चीज़ है ये हम धीरे-धीरे आगे पढ़ते जाएंगे। फिलहाल मैं यहाँ से जाऊंगा एम्प्टी, क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा कैनवस एकदम साफ, एकदम क्लीन हो, ताकि उसके ऊपर सारे रंग मैं खुद भरूं। मैंने एम्प्टी पे क्लिक किया और अब आपके सामने है ये स्क्रीन। इसको इलेबोरेट करते हैं। ये पूरा सेक्शन ऊपर जो आप देख सकते हैं इसे हम कहेंगे टूल बार। और सबसे पहले अगर मैं इस सेक्शन की तरफ आता हूं, ये जो खाली स्पेस है इसको हम बोलेंगे हिंट पैनल। हिंट पैनल का मतलब क्या है कि अगर आप अपने माउस का पॉइंटर कहीं भी लेके जाते हैं तो वो हमें हिंट देता रहेगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, प्ले, पॉज, स्टॉप, यहाँ से कहीं टेम्पो, पैटर्न सिलेक्टर, सैम्पलर। तो ये हिंट पैनल हमें हिंट देता रहता है कि हम किस किस चीज़ के ऊपर अपना पॉइंटर लेके जा रहे हैं। इसके ऊपर मेरा मेन मेन्यू है, normal, file, new, save, edit, ऐसे बहुत सारी ऑप्शंस हैं जो हम धीरे धीरे आगे सीखते जाएंगे। इसके आगे मैं गया तो जो ये सेक्शन आपको यहाँ एक छोटा सा नज़र आ रहा है, इसका नाम है ट्रांसपोर्ट कंट्रोल्स। इसका नेक्स्ट सेक्शन है रिकॉर्डिंग ऑप्शंस। ये है मेरा टाइम पैनल, ये मुझे बताता रहेगा मेरा गाना कितने मिनट का है और मेरा कौन सा इंस्ट्रूमेंट कितने सेकंड पर प्ले हो रहा है। आपके सामने जो ये बॉक्स खुला हुआ है इसका नाम है चैनल रैक, और अगर आप एफ एल स्टूडियो 11 या उससे पिछला यूज़ कर रहे हैं तो होगी ये एग्जैक्टली सेम चीज़, लेकिन उसका नाम होगा स्टेप सीक्वेंसर। यहाँ चैनल रैक की जगह स्टेप सीक्वेंसर लिखा होगा। सबसे पहले मैं इस पर क्लिक कर लूँ, हो सकता है आपकी रेजोल्यूशन कुछ इस प्रकार नज़र आ रही हो। मैंने उसे, आप वापस देखना चाहें मैंने क्या किया है, मैं यहाँ क्लिक कर सकता हूँ। ये नॉर्मल मैक्सिमाइज मिनिमाइज की ऑप्शन है। ये मेरी प्लेलिस्ट है, ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट जहाँ मेरा सारा गाना प्ले होगा। इसको मैंने मैक्सिमाइज कर लिया है, मैं वहाँ से कैंसिल कर दिया तो वो कट भी गया। अब ये जो सेक्शन आप देख रहे हैं इसे हम कहेंगे शॉर्टकट पैनल, और ये जो साथ साथ हाईलाइट होते जा रहे हैं ये हैं शॉर्टकट बटन्स। मैं सबसे पहले के ऊपर जाता हूँ तो आप यहाँ पर हिंट पैनल में देख सकते हैं व्यू प्लेलिस्ट। मैं इसे क्लिक किया, एग्जैक्टली वही मेरी प्लेलिस्ट खुल गई है। मैंने बंद किया, वो हाइड हो गई है। तो ये मेरी प्लेलिस्ट शो करने के लिए है। मेरी सेकंड ऑप्शन है वही व्यू चैनल रैक या फिर मेरा step sequencer. Third is piano roll. Piano roll doesn't mean कि ये कोई पियानो है। अगर आप यहाँ अभी प्ले करके देखें तो इसमें से कोई भी साउंड नहीं आ रही होगी। ये एग्जैक्टली क्या चीज़ है हम नेक्स्ट लेक्चर्स में देखते जाएंगे। ये है मेरा ब्राउज़र, इसे मैं फ़िलहाल यहाँ काट देता हूँ। ये जो फोर्थ ऑप्शन है ब्राउज़र, ब्राउज़र क्या चीज़ है, ये जो पूरा सेक्शन मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है जिसके अंदर बहुत सारी ऑप्शंस हैं, इसके अंदर बहुत सारे सैम्पल्स होंगे, बहुत सारी मिक्सर सेटिंग्स होंगी जो धीरे धीरे हम देखते जाएंगे। ये यहाँ से हम हाइड कर सकते हैं क्योंकि अगर आपकी रेजोल्यूशन छोटी है, आपको बड़ी स्क्रीन चाहिए तो आप उसे हाइड भी कर सकते हैं। और ये पांचवा, ये सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है। अगर आप वहाँ देख सके व्यू मिक्सर यानी कि मिक्सिंग कंसोल, इस पर आप क्लिक करते हैं तो ये मिक्सिंग कंसोल आ जाता है। अब ये पूरे का पूरा एग्जैक्टली क्या चीज़ है, हम सारी मिक्सिंग इसके ऊपर करेंगे और हम धीरे धीरे सीखते जाएंगे। यहाँ और भी बहुत सी ऑप्शंस आपको नजर आ रही हैं जो फिलहाल मैं नहीं बता रहा हूँ ताकि आप अभी कंफ्यूज ना हो जाएं। कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको अपने आप पता लगता जाएगा। तो ये एक छोटा सा ओवरव्यू था पूरे सॉफ्टवेयर का। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले लेक्चर की ओर, जहां हम सीखेंगे प्लेलिस्ट यानी कि ये पूरे सेक्शन के बारे में। इस पूरे कोर्स के रेगुलर वीडियोस और अपडेट्स की नोटिफिकेशन आपको आती रहें, उसके लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक नमस्ते।